Hello my dear friends, you are most welcome at Study IAS platform. आज हम my dear friends 18 OCTOBER 2019 की न्यूज़ के बारे में बात करेंगे। इसमें कौन-कौन सी न्यूज़ है, तो इसमें टॉपिक फर्स्ट है SAFAR, system of air quality and weather forecasting. Second news है एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जो THE HINDU page number second पे आया है। थर्ड जो टॉपिक है वो रहेगा कोलिजियम, जिस पे कल हमने अच्छे से बात की थी। और national judicial appoint appointment commission जो है, इस पे हमने पिछले दो वीडियोज में कुछ कुछ बातें की है। फोर्थ नंबर का टॉपिक है अल नीनो फिनोमेना प्रभाव, ये क्या है। उसके बाद एक है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, उसके बारे में हम देखेंगे क्योंकि ये क्या है। नागा पीस टॉक, ये द इंडियन एक्सप्रेस के पेज नंबर 15 पे थोड़ा सा टॉप पॉइंट आया था। टॉपिक्स ऑलरेडी कवर्ड, ये हम देखेंगे। और मैप जो हमारा एक डेली का है वो हम लेंगे Caspian Sea and Baltic Sea. और उसके बाद जो क्वेश्चंस है, देखो घूम घूम के टॉपिक वही अब आना स्टार्ट हो गए हैं, क्योंकि चार पाँच दिन से लगभग खबरों में एक टॉपिक लग, लगातार चलता रहता है। तो हम डेली देख रहे हैं कि सफ़र एंड एयर क्वालिटी इंडेक्स ये यहाँ पर दिल्ली में चलता रहेगा। तो सफ़र क्या है? System of air quality and weather forecasting. इसमें डेवलप किसने किया है? IITM, Indian Institute of Tropical Meteorology. और इसको ऑपरेशनल मतलब इसको क्रियान्वयन कौन कर रहा है, इसको यूज कौन, कैसे कौन कर रहा है? Indian meteorological department. ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर में आता है। Air quality early warning system है ये, मीन्स एयर क्वालिटी का पहले से ही पता कर लेता है कि इसका टेम्परेचर कितना होगा, रेनफॉल आएगा या नहीं, दो दिन तीन दिन पहले से ही, ह्यूमिडिटी एंड मीन्स आर्द्रता, wind speed and wind direction का पता कर लेता है। मेजर क्या कर लेता है? UV rays, P M one mercury, black carbon, P M two point five, P M ten, S O two, N O two, O three, C O, benzene, toluene and xylene. तो इन सभी का मेजरमेंट कौन कर लेता है? सफ़र जो एक स्क्रीन है, एक सिस्टम है, अर्ली जो मॉनिटरिंग सिस्टम है किसका? वेदर का। तो टाइम बाउंड मैनर से क्या करता है? अर्ली वार्निंग, मीन्स अभी एक बजे कौन कौन से पैरामीटर हैं हवा में, वो टाइम बाउंड मैनर में आपको बता देगा। सेकंड टॉपिक हमारा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जिस पे कल भी हमने बात की थी, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के तहत इसकी स्थापना की गई थी। आर्टिकल 48 ए जो हमारा डीपीएसपी में है, पर्यावरण का संरक्षण, वन और वन्य जीवों की रक्षा, इसके तहत ये हमको क्या प्रदान करता है? एनवायरमेंटल जस्टिस। और ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन और improvement, forest wild life safeguard, इन सभी के लिए हमको जो डीपीएसपी मिला हुआ है उसके लिए काम करता है। सांविधिक संस्था है क्योंकि एक एक्ट के तहत इसकी स्थापना की गई है। चेयरपर्सन होता है इसका पावर क्या है इसके पास? जेल, जुर्माना और फाइन, तीनों ही काम कर सकता है। 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत 39 इसमें अब देखो ये अलग से मैंने जोड़ा है लक्ष्मीकांत 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1976 के तहत हमने देखा कि 48 ए तो जोड़ा ही था, साथ में तीन अन्य जोड़ा था जो भी यूपीएससी में एक बार क्वेश्चन पूछा गया है तो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। 39 में एक अलग से प्रावधान जोड़ा गया कि चिल्ड्रन जो है उनको हेल्थी डेवलपमेंट के लिए एनवायरनमेंट प्रोवाइड करें हम। फ्री लीगल एड 39 ए में कि जो गरीब हैं उनको फ्री विधिक सेवा प्रदान की जाए। और thirty three, forty three A है वो इंडस्ट्री वर्कर जो हैं उनको जो मैनेजमेंट है इंडस्ट्री का उसमें पार्टिसिपेशन का मौका दिया जाए। तो 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा चार प्रावधान किसमें जोड़े गए? डीपीएसपी में अलग से। ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछे जा चुके हैं। 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा जोड़ा गया, 44 के द्वारा जोड़ा गया। तो ये आप लक्ष्मीकांत के जो डीपीएसपी पार्ट है उसमें आप जाके देखना कि 42, 44 एंड 97 इनके तहत क्या किया गया, संविधान में संशोधन किया गया। और जो 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट है उसमें डीपीएसपी के जो पहले से ही एक प्रावधान था उसकी जो पृष्ठभूमि है उसमें उसकी पृष्ठभूमि या उसकी लैंग्वेज है उसमें केवल चेंज किया गया था, उसके तहत कोई जोड़ा नहीं गया। शक्ति क्या है इसको? वाटर का जो एक्ट है, water prevention and control pollution 1974, forest conservation 1980, air pollution वाला एक्ट है 1981, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी वाला एक्ट है 2002, जिससे भी क्वेश्चन पिछली बार 2018 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट। उसके बाद एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986, इनके तहत सभी के तहत एनजीटी को शक्ति मिलती है जेल और जुर्माने की, अगर कोई उसका कहना नहीं मानता है। दो ऐसे एक्ट हैं जिनसे एनजीटी को शक्ति नहीं मिलती है, तो कभी भी क्वेश्चन आए कि एनजीटी में कमी क्या है, तो wild life protection act 1972 and scheduled tribes and other traditional forest dwellers act 2066, जिसको बोलते हैं फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006। तो ये फॉरेस्ट एक्ट 2006 आपको पता हो तो सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय सुनाया था कि जितने भी ये इलीगल या कोई लगभग 6 लाख जो फॉरेस्ट में रह रहे हैं लोग, उन सभी को बाहर निकाला जाए। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने खुद के निर्णय पे स्टे लगाया गया, लगा दिया था और ये बहुत सुर्खियों में रहा था, तो इस बार प्री में 2019 में इसमें से क्वेश्चन पूछ दिया। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो इन दोनों के तहत इसको शक्तियाँ नहीं मिलती है, इनका अलग कोई देखेगा।
अपील इसकी कहाँ की जा सकती है? हाई कोर्ट में अपील की जा सकती है रिट लगाकर 226 के तहत। और फिर हाई कोर्ट के निर्णय की अपील कहाँ कर सकते हैं हम? सुप्रीम कोर्ट में। अब देखो थर्ड नंबर का टॉपिक है कॉलेजियम। तो थर्ड जजेज केस में कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट में अगर जज की नियुक्ति करनी है तो वन प्लस फोर का एक कॉलेजियम रहेगा, मतलब ग्रुप जिसमें एक सीजेआई और चार सीनियर मोस्ट जज रहेंगे सुप्रीम कोर्ट की। हाई कोर्ट में वन प्लस टू जज की नियुक्ति के लिए, जिसमें एक चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और दो सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। और जब जजों का ट्रांसफ़र करना रहे तो one plus four plus two means एक सीजेआई, चार सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड दो क्या रहेंगे, chief justice both of high court, जहाँ पर जहाँ से भेजा जा रहा है किसी जज को और जहाँ पर जहाँ से भेजा जा रहा है। तो इस टाइप से आप कॉलेजियम ध्यान रखना। फोर्थ हमारा टॉपिक है अल नीनो प्रभाव, अल नीनो फिनोमिना। ये घटना है पैसिफिक ओशियन की, control and means central and eastern Pacific. देखो ये जब भी क्वेश्चन दे कि अल नीनो प्रभाव किस ओशियन से संबंधित है, मतलब किस महासागर से, तो केवल और केवल प्रशांत महासागर। लेकिन अगर बात करें कि इसका प्रभाव तो हिंद महासागर पर भी आता है, लेकिन ओरिजिन कहाँ से होता है? Pacific ocean. इसमें क्या होता है कि एबनॉर्मल वार्मिंग होता है वाटर का, मीन्स असामान्य रूप से गर्म होने लगता है कौन सा पानी, समुद्र का, यहाँ पर पैसिफिक ओशियन मीन्स प्रशांत महासागर का। जैसे इक्वेटोरियल जो वेदर है, मीन्स जो हमारा हिंद जो जितना भी भूमध्य सागर जलवायु है उसका टेम्परेचर भी इसके कारण बढ़ने लगता है। और इससे होता क्या है कि हमारे साउथ वेस्ट जो मानसून है, देखिए इस टाइप से, जैसे नॉर्थ इंडिया में क्या है, north south east and west, तो यहाँ से जो साउथ से साउथ की तरफ से हिंद महासागर से जो रेन के लिए जो हवाएँ चलती है साउथ से होते हुए वेस्ट की तरफ घूम जाती है, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, साउथ वेस्टर्न मानसून। और यहाँ से एंटर करता है, केरला से एंटर करते हुए पूरे मध्य सागर मीन्स जितना भी मध्य भारत है उसमें एंटर करते हुए फिर ये घूम जाता है किधर, हमारे नॉर्थ ईस्ट साइड में। तो साउथ वेस्ट मानसून, ये लगभग साठ परसेंट बारिश हमारे इसी मानसून के कारण होती है। अब होता क्या है माय डियर फ्रेंड्स कि एक्चुअली ये जो विंड की डायरेक्शन है, ये क्या होता है कि हमारे तिब्बत का पठार गर्मियों में बहुत ज़्यादा गर्म होता है, तो यहाँ पर क्या है वायुदाब हो जाता है बहुत कम, और जो समुद्र रहता है वहाँ वायुदाब बहुत हाई रहता है, क्योंकि वहाँ टेम्परेचर क्या रहता है कम। जहाँ पर टेम्परेचर हाई रहता है वहाँ वायुदाब कम हो जाता है। तो गर्मियों में टेम्परेचर जो तिब्बत का पठार है वहाँ पर बहुत ज़्यादा रहता है, तो वायुदाब हो जाता है कम। तो जो हवाएं हैं वो हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ गमन करती है, और जितना ज़्यादा यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा होगा कहाँ पर, तिब्बत के पठार में उतनी बारिश हमारे यहाँ अच्छी होगी क्योंकि हवाएं तेज़ी से अंदर प्रवेश करेगी। लेकिन होगा क्या कि अगर मान लो समुद्र खुद ही गर्म होने लगे, मीन्स हिंद प्रशांत महासागर खुद गर्म होने लगेगा, तो वहाँ का वायुदाब क्या हो जाएगा, बढ़ने लगेगा। जब गर्म होने लगेगा तो सॉरी कम होने लगेगा, तो वायुदाब जब कम होने लगेगा तो हवाओं की जो स्पीड है हमारे यहाँ तिब्बत के पठार की तरफ वो क्या होगी, कमज़ोर पड़ जाएगी। तो हमारे मानसून का जो स्टार्टिंग है बहुत तेज़ी से आने वाला वो क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये जो टेम्परेचर है वो वायु वायुदाब पे इफेक्ट डालता है और वायुदाब से क्या है, हवाओं की जो स्पीड है और दिशा है उसको प्रभावित करता है। फाइव नंबर जो चैप्टर है, चैप्टर हमारा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, वो हमने हम जानते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टोटल सत्रह है, उसमें सेवन्थ नंबर का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है वो है अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी। एक मई 2016 को लॉन्च किया गया इसको। वर्तमान में सभी के लिए, सब, सभी के लिए जैसे गरीब हैं उनके लिए अभी इसको लागू कर दिया गया। शुरू में वर्तमान में सभी गरीबों के लिए है, शुरू में इसको लागू किया गया था बीपीएल के जो परिवार हैं उनके महिलाओं के नाम से इसको चालू किया गया था। नगद राशि सोलह सौ रुपये दी जाती है। पहले क्या था, BPL socio economic caste census 2011 के अनुसार जो बीपीएल थे उन्हीं को मिलता था, लेकिन अभी सभी एसटी एससी के घर, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के जो लाभार्थी हैं उनको भी दिया जाएगा, अंत्योदय अन्न योजना उसके लाभार्थियों को भी, मोस्ट बैकवर्ड क्लासेज हैं उनको भी, और T and ex tea garden tribes हैं उनको भी इसका लाभ दिया जाएगा। वर्तमान में लगभग साढ़े सात करोड़ कनेक्शन दिए जा चुके हैं। ये हमारे कोई ज़्यादा काम का नहीं है, लेकिन आप ऐसे में कहीं यूज कर सकते हो। प्रभाव क्या होगा इसका, पोल्यूशन कम होगा और डिजीज़ जो बर्डन है वो क्या हो जाएगा, इंडिया पर कम हो जाएगा। अब जो मेन दो इसके साथ यो, योजनाएं हैं जिनसे कई बार कन्फ्लिक्ट होता है, और ये आप ऐसे में यूज कर सकते हो कि प्रधानमंत्री उजाला योजना जो क्या है, एलईडी बल्ब वितरण का एक क्या था योजना, Unnat Jyoti by affordable LED for all. और एक है केवल उजाला योजना, ये किसके लिए है, prevention, rehabilitation and reintegration. Prevention मतलब बचाओ, रिहेबिलिटेशन मतलब अगर मान लो कोई फंस गया इसमें तो उसका पुनर्वास, और रीइंटीग्रेशन मतलब अपने परिवार से वापस उसको मिला देना। कौन से विक्टिम मीन्स जो ह्यूमन ट्रैफिकिज्म या कॉमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, उसके तहत अगर किसी बच्चे या महिला को पकड़ लिया गया या कोई ह्यूमन ट्रैफिकिज्म हो रहा है, उसका तस्करी हो रहा है, तो ministry of women and child development के तहत ये योजना चलाई गई है। सिक्स नंबर का टॉपिक हमारा नागा पीस टॉक। ये central government and N S C N, ये एक national socialist communist for Nagaland एक ग्रुप है जो उग्रवादी ग्रुप था, इसके बीच में और सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में 2015 में एक पीस टॉक हुआ, लेकिन वो सीक्रेट पीस टॉक था, उसमें क्या हुआ हमको आज तक पता नहीं चला। बस यहाँ कहने की बात यह है कि जैसे संविधान ने मीन्स सेंट्रल गवर्नमेंट ने आर्टिकल 370 हटा दिया, क्या ये 370 ए भी हटा सकता है और नागालैंड को टेंशन दे सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा।
इसमें बस 370 ए में ये कहा गया है कि संसद कोई भी लॉ बनाएगा तो जब तक वो राज्य में लागू नहीं होगा, जब तक राज्यसभा, राज्य की विधानसभा या तो उसको अनुमोदन दे या ना दे। अगर नहीं देगा तो ख़त्म हो जाएगा, देगा तो लागू हो सकता है। कब, कौन से लॉ? जब नागाओं की धार्मिक और सामाजिक प्रथाओं से संबंधित कोई लॉ बन रहा हो, नागाओं की रूढ़िवादी विधि है उससे संबंधित कोई लॉ बन रहा हो, सिविल एवं दांडिक न्याय प्रक्रिया है उससे संबंधित कोई लॉ हो, और भूमि और संपत्ति के स्रोतों का जो स्वामित्व है एवं ट्रांसफर किसको जाएगा, इसके ऊपर कोई लॉ बना रही हो संसद। अब टॉपिक नंबर जो सेवन है वो क्या है, topics already covered. F A T F बहुत बार हो चुका है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स मैंने पहले भी बताया था कि 1989 में इसकी स्थापना हुई जी सेवन देशों के द्वारा, और इसका मुख्यालय कहाँ है, ओ ई सी डी के जो मुख्यालय है फ्रांस में, पेरिस, वहाँ पर है। यूएन की ये संस्था नहीं है, इंडिया इसका मेंबर है। और ये काम क्या करता है, money laundering and terror financing को रोकना। पाकिस्तान के कारण ये बार बार न्यूज़ में आता है। वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स मीन्स वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2019, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम भारत की रैंक एक सौ मीन्स मीन्स अड़सठ रैंक है, पिछली बार अट्ठावन रैंक थी और ये यूपीएससी 2019 में पूछा गया। डेमोग्राफिक डिविडेंड, जब हमारी जो मेन पॉपुलेशन है अगर तीन कैटेगरी में बांटे, एक बच्चे, एक युवा और एक बुजुर्ग, तो बच्चे और बुजुर्गों की पॉपुलेशन बहुत कम हो और युवाओं की पॉपुलेशन बहुत कम ज़्यादा हो, मीन्स कार्यबल पॉपुलेशन ज़्यादा हो, तो इसको बोलते हैं डेमोग्राफिक डिविडेंट। अब जो मैप वाला क्वेश्चन है जो हम डेली देख रहे हैं, तो इसमें Caspian Sea and Baltic Sea. तो कैस्पियन सी हम जानते हैं कि यहाँ पांच देश आते हैं, एक तरफ कजाकिस्तान, ऊपर रसिया, फिर अजरबैजान, तुर्कमेनिस्तान एंड ईरान। तो ये कैस्पियन सागर से घिरे हुए पांच देश हैं, ये आप हमेशा याद रखना। बाल्टिक से इसे टच करने वाले कौन कौन से देश हैं ये हम देखते हैं। ऊपर की तरफ कौन कौन से, नॉर्वे, स्वीडन, फिर फिनलैंड एंड रसिया। नीचे की तरफ है Germany, Denmark, Germany, Poland, Lithuania and Latvia, Estonia. तो इस टाइप से आप याद रखना कि नीचे हमारे यहाँ पर छः देश हैं और ऊपर की साइड में कौन से हैं, चार देश। तो टोटल कितने देश हो गए, दस देश किसको, बाल्टिक सी को टच करते हैं। तो ये थोड़ा सा आप दो चार बार आप इसको देखोगे तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार टपक जाते हैं एग्जाम में, तो इस टाइप से याद रखना। आप देखो 2016 का क्वेश्चन देखते हैं, मीन्स 2019 का क्वेश्चन देखते हैं कि एड्रेट काला सागर, Adriatic Sea, Black Sea, Caspian Sea, भूमध्य सागर, लाल सागर। हमको पता है, हमने पहले भी मैप में देखा था कि लाल सागर जो है उससे सीरिया टच नहीं करता है। हमको पता है लाल सागर से कौन टच करता है। अगर, अगर वेस्टर्न एशिया के हम देश लें तो ऊपर है इसराइल, फिर जॉर्डन, फिर सऊदी अरब और यमन, चार में ख़त्म। फिर अगर हम अफ्रीका के देश लें तो यहाँ पर ऊपर इजिप्ट आ जाएगा, फिर एरिट्रिया आ जाएगा, उसके बाद अब जब नीचे चलेंगे तो जिबूती आ जाएगा, और चांसेस थोड़े से रहेंगे किसके, वहाँ से थोड़ा सा अगर कोई माने तो सोमालिया भी इसमें इंक्लूड हो सकता है। तो इस टाइप से आपको केवल उसी को ध्यान रखना है जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सीरिया यहाँ से निकल जाएगा। भूमध्य सागर का मोरक्को लगता है, हमको थोड़ा सा पता है। भूमध्य सागर से बहुत ज़्यादा देश लगते हैं, लेकिन कैस्पियन सागर का हमको पता है कि केवल पाँच देश हैं, कजाकिस्तान होगा उसमें आ गया। ब्लैक सी से छः देश है केवल, जिसमें क्रोएशिया ना होकर जॉर्जिया है, मीन्स यूक्रेन, रसिया, तुर्की, रोमानिया, बुल्गारिया एंड जॉर्जिया। ऊपर की साइड में यूक्रेन एंड रसिया एंड नीचे की साइड में तुर्की, बगल में रोमानिया, बुल्गारिया एंड जॉर्जिया। तो इस टाइप से आप क्वेश्चन कर सकते हो। तो ऐसे एलिमिनेशन मेथड के द्वारा क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। एनजीटी अभी हमने देखा तो एनजीटी का मेंस में भी क्वेश्चन आ चुका है और प्री में भी क्वेश्चन आ चुका है 2019 में, 2018 में कि एनजीटी और सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में क्या डिफरेंस है। तो एनजीटी भी एक एक्ट के तहत बनाया गया, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड जो है ये भी जो एयर पॉल्यूशन का एक्ट है उसके तहत बनाया गया है। तो दोनों जब एक्ट के तहत बनाए गए हैं तो दोनों सांविधिक संस्थाएँ हैं। और काम क्या है एनजीटी का, ये एनवायरमेंटल जस्टिस और central pollution control board air pollution को रोकने का काम करता है। तो ये 2019 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो वापस रिपीट हो रहे हैं क्योंकि टॉपिक्स एक बार स्टार्ट हो गए तो ऐसे रिपीट होते रहते हैं। ये 2019 का क्वेश्चन है। वैश्विक प्रतियोगित्व रिपोर्ट में ग्लोबल कंपिटिटिवनेस रिपोर्ट कौन प्रकाशित करता है? तो हमको पता है ये कौन करता है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। तो मेरी कोशिश ये रहेगी कि आप वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम से रिलेटेड हमने एक दिन हम पहले भी ये कर चुके हैं कि पूरी जितने भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट्स हैं उनको एक जगह कर लिया, जिसमें enable trade, world travel and tourism, उसके बाद ग्लोबल आपका डेवलपमेंट रिपोर्ट है। तो इस टाइप से आपकी जो जो भी रिपोर्ट है किसकी, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, उसको आप एक जगह लिखने की कोशिश करना। डायरेक्टली करना क्या है, आपको केवल और केवल वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की साइट पे जाना है और वहाँ से कौन सी रिपोर्ट्स निकाला है वो, वो केवल लिख लेना है। उसके बाद देखते हैं एयर क्वालिटी इंडेक्स के परिकलन में साधारणतः, तो ये फर्स्ट नंबर का टॉपिक है, उससे मैंने थोड़ा सा काउंट किया है कि एयर क्वालिटी इंडेक्स में हमने पहले भी देखा था कि छः पार्ट्स आते हैं, मीन्स आठ पोल्यूटेंट आते हैं, जिसमें P M two point five ten दो तो ये हो गए, S O two N O two दो ये, उसके बाद लेड एंड अमोनिया दो ये हो गए। इस टाइप से आपको क्या करना है, उनको कवर करना है। उसके बाद O three, ozone and carbon monoxide, तो यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड नहीं होगा, बाकी सब हो जाएगा। हमको पता है मीथेन भी उसमें नहीं होता है, उसमें अमोनिया होता है एयर क्वालिटी इंडेक्स में। तो यहाँ से हमारा फाइव नंबर और वन नंबर निकल जाएगा, तो बाकी जो बचा है टू थ्री फोर वो आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप से पॉल्यूशन से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो ये एयर क्वालिटी इंडेक्स से क्वेश्चन है, एक, एक ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट से क्वेश्चन है, और एक एनजीटी का है, और एक हमारा सागर से रिलेटेड क्वेश्चन है। उसके बाद डेमोग्राफिक डिविडेंड है, इसमें मेंस पे कई बार क्वेश्चन आ चुका है, प्री में भी क्वेश्चन आ चुका है, तो थोड़ा सा याद रखना कि डेमोग्राफिक डिविडेंड होता क्या है कि जो भी युवा पॉपुलेशन है उसकी संख्या निर्भर पॉपुलेशन से मीन्स बच्चों से बुजुर्गों से ज़्यादा हो तो उसको क्या बोलते हैं, डेमोग्राफिक मीन्स जननाकीय लाभांश, जो इंडिया भी चल रहा है। आर्टिकल तीन सौ इकहत्तर ए से भी क्वेश्चन आ चुका है मेंस में, नागालैंड से संबंधित है, इसमें क्या क्या प्रावधान है। उसके बाद जब हम बात करेंगे यहाँ पर एल नीनो प्रभाव, तो एल नीनो प्रभाव का भी एक प्री में क्वेश्चन आ चुका है। डायरेक्टली क्या पूछा था कि उसमें बहुत अच्छे से क्वेश्चन दिया कि अल नीनो जो प्रभाव है ये प्रशांत महासागर से जुड़ी हुई घटना न होकर किससे जुड़ी हुई घटना है, हिंद महासागर से। तो माय डियर फ्रेंड्स, हमको पता है कि अल नीनो जो प्रभाव है वो किससे संबंधित है, केवल और केवल प्रशांत महासागर से। हाँ, अगर प्रभाव पूछे हिंद महासागर का तो सही है। फिर दूसरी बात उसमें एक था कि इससे क्या होता है, टेम्परेचर बढ़ता है या घटता है और इंडिया की वेदर पर प्रभाव पड़ता है या नहीं पड़ता, इस टाइप से आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे। कोलेजियम सिस्टम का हमने पहले ही देखा था कि कोलेजियम सिस्टम को हटा के एक एनजेक आया था 2014 के एक्ट के तहत, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन, जिसको फोर्थ जजेस केसेस में क्या किया, सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया और उसकी जगह एनजे, एनजे जो नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन है उसकी जगह कोलेजियम को ही चालू रखा। यहाँ पर जो केस है, फर्स्ट जजेस केस, थर्ड सेकंड जजेस केस, थर्ड जजेस केस एंड फोर्थ, लास्ट कौन सा है, फोर्थ। तो ये जजेज केस का मतलब ये है कि जजों से संबंधित नियुक्ति संबंधित, उनका ट्रांसफर संबंधित जो भी निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने दिया था उन्हीं को किस नाम से जाना जाता है, जजेज केस। तो अब तक चार हो चुके हैं, तो चौथे जजेज केस में नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट जो कमीशन था उसको बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन के कारण क्या कर दिया था, असंवैधानिक घोषित कर दिया गया था। उसके बाद एनजीटी से मेंस में क्वेश्चन आ चुका है, प्री में भी अलग से क्वेश्चन आ चुका है कि जो national judicial means national green tribunal है इसकी स्थापना के पीछे रीजन क्या था, मेंस में क्वेश्चन आ चुका है एक बार, और प्री में भी क्वेश्चन आ चुका है कि ये क्या काम करेगा इस टाइप से। और सफ़र का क्वेश्चन तो एक एयर क्वालिटी का आ चुका है, मेंस में पॉल्यूशन को लेकर आने वाले टाइम में क्वेश्चंस आ सकता है। तो my dear friends, thank you very much for today's discussion, thank you very much.